तो फ्रेंट्स हार को जानता है WD hard drives को चोकी है Western Digital की Western Digital brand तो दोस्तों ये काफी अच्छी mechanical hard drives बनाता है चाहे वो और कई सारे ब्रैंड्स के मकाबले पर दोस्तों इस बार WD blue इंटर्ड्यूस कर रहा है दोस्तों अपनी नई और faster और साते साथ cheaper SSDs जो की दो नए variants में दोस्तो लांच होगी launch होने वाले दोस्तों जल्दी वह है WD blue और WD green SSD तो चलिए चलते हैं इनकी specifications की ओर तो दोस्तों जिन्होंने पहले WD hard drives यूज करी है mechanical वाली उनने उन सबको दोस्तों पता होगा WD blue drives faster होती थी green से और जो WD की highest performance drive थे वह WD black है तो friends ये दोनों drives आते हैं वही स capacity की दोस्तों मैं बात करूं बात करूं तो दोस्तों WD blue SSD available होगी 250GB 500GB और 1TB की capacities में इसकी 545Mbps read speed होगी और 525Mbps write speed होगी up to 400TBW उसका मतलब होता है दोस्तों terabytes data तो आप इस SSD की entire life में इस पर पूरी performance के साथ 400TB का data write कर सकते हैं जब तक की SSD slow और fail होना start नहीं हो जाती है तो दोस्तों WD green की बात करूं तो WD green दोस्तों जो drive है वो 120GB और 240GB की capacities में आएंगे क्योंकि यह smaller होगे जिसकी 545Mbps read और 405Mbps write speed होगी और दोस्तों यह little bit slower होगी blue वाली SSDs के मुकाबले जैसे कि दोस्तों mechanical में होता था पर कोई जादा difference नहीं होता है नहीं है दो राइसिंग होगी वह होगी $79 से $299 के बीज इनके हर model की price की pricing की information दोस्तों अभी तो available नहीं है पर जल्द ही दोस्तों available हो जाएंगी और यह market में आ जाएंगी तब आप इसे purchase कर सकते हैं सिर्फ one year की warranty के साथ पर यह क्या दोस्तों सैमसंग तो हमें same price range पर five to ten years की warranty दे रहा है तो दोस्तों आप क्या सोचते हैं कि क्या यह drive successful हो पाएगी और brands के मुकाबले क्या यह क्या यह दोस्तों compete कर पाएगी इस range में तो दोस्तों अगर आपने को कुछ भी सुजाओ कुछ भी आपको सुजाओ है तो आप नीचे comment section में मुझे बता सकते है और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगिए तो लाइक कीजिए नहीं च्छी लगिए तो डिस्लाइक कीजिए और चैनल को आपने में तक subscribe नहीं करा तो subscribe कर लिजे तो मिलता हूँ आपसे ऐसी किसी अगनी वीडियो में